इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे क्लास टेंथ Exercise 6.4 का क्वेश्चन नंबर टू। नमस्कार दोस्तों, Vidya Vision Institute में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त हिमांशु। दोस्तों, अगर मैं सीख सकता हूं तो आप भी सीख सकते हैं। तो चलिए जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, diagonals of a trapezium A B C D with A B is parallel to D C intersect each other at point O. If AB is equal to 2 times CD, find the ratio of the areas of triangle AOB and triangle COD. अब ये बहुत ही इजी और बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अब देखिए यहां पर एक ट्रापेजियम की बात हो रही है, तो सबसे पहले हम एक ट्रापेजियम ड्रॉ कर लेते हैं। ये है trapezium A B C D, इसमें A B is parallel to D C, यहाँ पर देखिए A B is parallel to D C. अब यहां पर इसकी हम डायगोनल्स ड्रॉ कर लेते हैं और ये जो डायगोनल्स हैं एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं पॉइंट ओ पे। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया। अब यहां पर हमको दिया गया है A B is equal to two time C D. यहां पर देखिए ये जो साइड है ये इस साइड के टू टाइम्स है। फिगर में देख के ऐसा नहीं लग रहा होगा, लेकिन फिगर हमने ऐसे ही ड्रॉ कर लिया क्योंकि कोई भी मेजरमेंट दिया नहीं गया है। यहां पर ए बी जो है that is two times C D. ठीक है, चलिए अब हमें ट्रायंगल ए ओ बी और ट्रायंगल सी ओ डी के रेशियोज के बारे में पता करना है। तो चलिए जल्दी से इसको सॉल्व कर लेते हैं। अब यहां पर देखिए दिया गया है हमको that A B is parallel to D C. Now in triangle A O B and triangle C O D, यहां पर देखिए यह है ट्रायंगल ए ओ बी और ये है सी ओ डी। ठीक है, अब इन दोनों triangles में angle A O B that means this angle is equal to angle C O D. यहाँ पे देखिए एंगल सी ओ डी, ये दोनों एंगल्स आपस में बराबर होंगे। और ऐसा क्यों? बहुत ही आसान है, ये दोनों वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं। अगेन एंगल ओ ए बी, यहाँ पे देखिए angle O A B that means this angle and angle O C D that means this angle, angle O C D, ये दोनों एंगल्स भी आपस में बराबर होंगे। लेकिन ऐसा क्यों? यहां पर देखिए ए बी और डी सी आपस में पैरेलल है और ए सी जो है वो ट्रांसवर्सल है, तो ये एंगल और ये एंगल अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स होंगे, जैसा कि हमने क्लास नाइन्थ में पढ़ा था।
तो उस तरह से ये दोनों एंगल्स आपस में बराबर होंगे। Similarly angle O B A, that means this angle is equal to angle O D C, that means this angle. ये दोनों एंगल्स भी आपस में बराबर होंगे। सेम वही रीजन, यहाँ पर ए बी और डी सी आपस में पैरेलल है और बी डी यहाँ पर ट्रांसवर्सल है, तो ये दोनों एंगल्स भी अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स होंगे। ठीक है, अब इन दोनों triangles में यहाँ पर तीनों एंगल्स आपस में बराबर हैं। यहाँ पर देखिए ये एंगल इसके बराबर है, ये एंगल इसके बराबर है और ये एंगल इसके बराबर है। तीनों एंगल्स आपस में इक्वल हैं, तो ये दोनों triangles आपस में सिमिलर होंगे by triple A similarity criterion. ठीक है, अब ये तो हमने प्रूव कर लिया कि ट्रायंगल ए ओ बी और ट्रायंगल सी ओ डी आपस में सिमिलर होंगे, लेकिन हमसे पूछ रहा है कि इनके एरियाज का रेशियो क्या होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब चूंकि ये दोनों triangles आपस में सिमिलर होंगे तो इनकी करस्पॉन्डिंग साइड्स के स्क्वायर का रेशियो इनके एरियाज के रेशियो के बराबर होगा। Therefore area of triangle AOB upon area of triangle COD is equal to AO upon CO का whole square is equal to OB upon OD का whole square is equal to AB upon CD का होल स्क्वायर। दोस्तों ये ट्रिक मैं हर वीडियो में बताता हूं कि अगर आपको करस्पॉन्डिंग साइड्स निकालनी हो तो कैसे निकालेंगे। यहां पर ये दोनों triangles आपस में सिमिलर हैं, ट्रायंगल ए ओ बी और ट्रायंगल सी ओ डी, तो इनकी करस्पॉन्डिंग साइड होंगी पहले दो लेटर अपॉन पहले दो लेटर, उसके बाद लास्ट के दो लेटर अपॉन लास्ट के दो लेटर, और उसके बाद पहला लेटर लास्ट का लेटर और पहला लेटर लास्ट का लेटर। ये ट्रिक याद कर लीजिए, कभी भी करस्पॉन्डिंग साइड्स गलत नहीं होंगी। ठीक है, अब यहां पर ए ओ और सी ओ और ओ बी और ओ डी को हम छोड़ देते हैं और ए बी और सी डी इसको हम ले लेते हैं क्योंकि हमको दिया गया है A B is equal to two times into C D. अब यहां पर A B is equal to two times C D, तो यहां पर ए बी की जगह पे हम लिख देंगे टू इंटू सी डी। ठीक है, अब सी डी और सी डी आपस में कट जाएगा, बचेगा टू का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा फोर अपॉन वन। तो इन दोनों triangles के एरियाज का रेशियो होगा four is to one and that is our answer.